हर दोस्तों मेरा नाव राजेश और मैं आपके लिए लेकर रहा हूं एक नया टूल टूल का नाम है इराक साहिरिया प्रो वर्जन 1.0 जो कि मैंने डाउनलोड किया है नाजारोम.com वेबसाइट से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाएए वहां पर इस वेबसाइट का लिंक है उसकी मदद से आप यह टूल अपनी डाउनलोड कर लीजे तो जैसा आप देख सकते हैं टूल को मैंने अपनी डाउनलोड कर लिया है और एक स्टैक्ट भी कर लिया तो मैं फटा फट टाइम वेस्ट ना करते हुए इस टूल को खोल लेता हूं तो आप जैसा देख स्टैक्ते हैं कि इंटरफेस टूल का काफी खूफसूरत है और एक ही फीचर है जो में इंप़ोर्टेटन्ट फीचर है की तूल आपके सैमसंग फोन में से या एक तरह से बोलो कि कि किसी भी कॉलकॉम ।फोन में से एफरी प्रोटेक्शन है जो फैक्ट्री रि सेट्सित Google का उसको हटा देता है तो example के तौर पे आपका Samsung का फोन है Samsung का चलिए Galaxy Grandi मान लेते हैं उसके अंदर आता है Qualcomm का चिपसेट उसमें से अगर आपको factory reset protection हटाना है मतलब FRP हटाना है तो आप इस tool की मदद से जो FRP lock है आपके Samsung के फोन में से उसको हटा सकते है तो सबसे पहले आपको करना यह होता है कि आपको अपना Samsung का जो driver है अपने computer में install करना होगा उसके बाद आपको Samsung का जो phone है USB cable की थूरू connect करना होगा computer से जब एक बार आपका phone connect हो चाए computer से तो आपको यह tool open कर लेना है तो जैसा अभी आप interface देख सकते हैं तो वैसे ही आपकी computer में खुल जाएगा अगर जैसा आप interface अभी देख रहे हैं तो जब आप tool open करेंगे तो यह same interface आपकी computer में आ जाएगा तो उसके बाद आपको click करना है reset FRP ADB पे तो जैसे ही आप इस button पे click करते हैं तो आपके phone में से जो FRP protection है वो हट जाता है अगर इस button से आपको कोई response नहीं मेलता अगर अपने phone में से तो आपको ये दोनो buttons extra use करना होगा जैसे कि अगर मैं यहां से ये button इस्तमाल करके अपने phone में से FRP protection हटाने कोशिच कर रहा हूँ तो अगर ये work नहीं कर रहा तो मैं ये button यूज करते हुए हटा सकता हूँ अपने phone में से FRP protection तो काफी छोटा सा tool है और अगर आप इस tool को try करना चाहते हैं तो वीडियो के description में लिंक है उसके मदल से download करके try कर सकते हैं तो आशा करता हूँ कि ये tool काफी आपको useful लगेगा अगर आपको ये video पसंद आया तो इस video को like कर दीजे और हमारे channel को subscribe कर दीजे चले मिलते हैं अगले video में नमस्ते